आपका बहुत बहुत स्वागत आज हम आपको बताने वाले हैं आप अपले इस्टोर की सर्च हिस्ट्री को कैसे डिलीट कर सकते हैं वो भी बिना किसी आप को डॉल्लूट किये बगार आज हम अपने इस वीडियो में यह बताएंगे वीडियो करते हैं मिस्टार्ट आपको अपने प्लेश्टोर पर आदाना है आपको अपने प्लेश्टोर को ओपिन कर लेना है ओपिन करने के बाद जैसे कि आप मैं यहाँ पर कुछ भी सर्च करता हूं जी ए एम गेम ओके सदस्क्राई ओ सब्सक्राइ Silence की कि पर यहाँ पर आपकी सर्च हिश्टोर होती है यह डिलिट नहीं होती है कि तो यह जो है आपको और पाले मिन जल्ट नहीं होती है तो आप यहां से बड़ी असफनी सर्च कर सकते हैं कि आपको आपने यहांपर प्रोफाइल दिख रही होगी आपको देना है प्रोफाइल पर जैसे ही आप क्लिक करोगे यहांपर आपको इसके ओपर आपको simple सा click कर देना है click करने के बाद यहाँ पर आपको setting option मिल जाएगा सबसे नीचे setting पर आजाना है setting पर आने के बाद यहाँ पर आपको journal का option मिल जाएगा सबसे ओपर पहले नमबर पर ओके फिर उसके बाद आपको यहाँ पर दूसरे नमबर पर एक सेटिंग मिल जाएगी अकाउंट एंड डिवाइस प्रेपेशन ओके इसके उपर आपको क्लिक कर देना है जैसे ही आप क्लिक करोगे आपको नीची आ जाना है थोड़ा सा ओके यहाँ पर आपको पहले नमबर पर एक ओप्षन मिल जाएगा किलियर डिवाइस सर्च हिस्ट्री यहाँ पर आपको एक ओप्षन मिल जाएगा किलियर डिवाइस सर्च हिस्ट्री इसको पर आपको क्लिक कर देना है क्लिक करने के बाद यहाँ पर दो option होंगे cancel और एक clear history इस आपको यहाँ पर clear history पर click कर देना है बस इससे जो आपकी जो भी search history थी वो delete हो गई हो गई ओके delete हो गई आप यहाँ से back आजाएं और back आने के बाद यहाँ आप आपना check कर सकते हैं आपके में कोई भी history नहीं है तो इस तरहां से आप अपने phone के play store की searching history को delete कर सकते हैं कोई ज़्यादा मुस्किल नहीं है बड़े आसानी से आप इसको delete कर सकते हैं वीडियो कैसी लगी है वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को like, comment, share and subscribe कर दीजे, bell icon को दबा दीजे, ऐसे ही tips and trick वीडियो आपको मिलती रहेंगी हमारे channel पर मिलते हैं next वीडियो में thank you so much, धन्यवाद